अगर आप एक ऐसी गाड़ी ढूंढ रहे हैं जो मात्र Creta के पैसों में आए, मात्र Creta के पैसों में, और उससे बड़े साइज़ की हो, बड़ा बूट हो, उससे ज़्यादा सेफ्टी हो, उससे ज़्यादा माइलेज हो, तो एक ऐसी गाड़ी आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ जो कि हमारे इंडियन ब्रांड की है, फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग के अंदर आती है, माइलेज अच्छा देती है। सीट पे आप जब बैठते हैं हाइट पे तो नीचे लगती है आपको, आपको लगता है कि एक फ्लोर ऊपर आप और गाड़ियों से अंदर बैठे हैं, और इंडियन ब्रांड हो तो आपको इससे ज़्यादा और एक ब्रांड क्या दे सकती है। तो आज मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ Mahindra XUV700 AX3 variant, यानी कि इसका सेकंड बेस वेरिएंट, जो कि आपका सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है। सारे फैक्ट्री फिटेड features आपको इस गाड़ी के अंदर मिलते हैं, आफ्टर मार्केट आपको इसके अंदर एक भी फीचर नहीं लगवाना पड़ेगा। तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ XUV700 AX3 variant। सोलह लाख उनतालीस हजार रुपये इसकी एक्स शोरूम कीमत है और कंप्लीट आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा इस गाड़ी का एक Walkaround Review. सबसे पहले हम बात करेंगे इस गाड़ी की फ्रंट प्रोफाइल के बारे में। फ्रंट प्रोफाइल से आप गाड़ी को यहाँ पे देखिए, काफ़ी बेहतरीन लुक्स के साथ ये गाड़ी यहाँ पे दी गई है। और फ्रंट में यहाँ पे आपको एलईडी डीआरएल्स मिलते हैं, हेलोजन आपको मिलती है हेडलाइट्स, और नीचे जो फॉग लैंप आपको दिए गए हैं वो दिए गए हैं एलईडी। फ्रंट की जो ग्रिल्स हैं आपको कंप्लीट यहाँ पे पियानो ब्लैक कलर की फिनिशिंग में जो है वो दी गई है। और फ्रंट से देखने में गाड़ी कहीं से भी आपको ऐसी नहीं लगेगी कि कुछ अधूरापन हो इस गाड़ी में, ऐसा कुछ भी नहीं है। कंप्लीट यहाँ पे सभी चीजें फ्रंट में गाड़ी के अंदर दी गई हैं। बहुत ही ज़्यादा पावरफुल इंजन आपको मिलता है जो कि आपका 2.2 लीटर का एम हॉक डीजल इंजन है, प्रोड्यूस करता है 182 bhp की पावर, 420 एनएम का टॉर्क। सेफ्टी में आपको इस गाड़ी के अंदर दो एयरबैग, एबीएस, ईबीडी जैसे features दिए गए हैं और फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग्स इस गाड़ी ने अचीव करी हैं एनकैप के अंदर। व्हील कैप्स यहाँ पे आपको इसके अंदर मिलते हैं क्योंकि स्टील व्हील्स जो है वो दिए गए हैं और टायर प्रोफाइल आपको मिलती है गाड़ी के अंदर two thirty five by sixty five R seventeen. Front के दोनों टायर्स में आपको यहाँ पे डिस्क ब्रेक दिए गए हैं और रियर टायर में भी आपको यहाँ पे डिस्क ब्रेक मिलते हैं, यानी कि चारों टायर्स में आपको डिस्क ब्रेक मिलते हैं और पियानो ब्लैक कलर की फिनिशिंग में दिए गए हैं O R V Ms with indicator. जो स्मार्ट डोर हैंडल्स हैं वो आपको गाड़ी के अंदर यहाँ पे ए एक्स थ्री वेरिएंट से जो है दोस्तों मिलने शुरू होते हैं। एक बार मैं आपको कंप्लीट इस गाड़ी की जो साइड प्रोफाइल की लुक्स हैं वो दिखाता हूँ। तो गाड़ी की जो लेंथ है वो सबसे ज़्यादा है, कहने का मतलब ये है कि स्कॉर्पियो एन से भी ज़्यादा लेंथ XUV700 की यहाँ पे है। और ऊपर की साइड आप जब देखेंगे गाड़ी में तो रूफ रेल्स यहाँ पे आपको मिलती हैं जो कि ब्लैक कलर की फिनिशिंग में है। और यहीं पर आपको जो डीजल टैंक है गाड़ी का वो मिलता है, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड पे, जो मैं एक बार आपको दिखाता हूँ। और एड ब्लू का जो ऑप्शन है वो भी यहाँ पे आपको गाड़ी के अंदर मिलता है क्योंकि डीजल वेरिएंट ये है। अब आप साइड प्रोफाइल से इसकी लुक्स देखिए, एलईडी यहाँ पे आपको गाड़ी के अंदर जो टेल लाइट्स हैं वो मिलती हैं। पीछे आपको मिलता है यहाँ पे shark fin antenna, back glass के बिल्कुल, और स्पॉइलर के बिल्कुल सेंटर में आपको दिया गया है high mount stop lamp. Back glass के अंदर आपको डिफॉगर, वाइपर, वॉशर तीनों ऑप्शंस मिलते हैं और बैक बम्पर के अंदर आपको मिलते हैं दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स। और ये महिंद्रा का नया लोगो है जो यहाँ पे दिया गया है। कोई भी रिवर्स पार्किंग कैमरा का ऑप्शन आपको यहाँ पे नहीं मिलता है। और XUV700 की यहाँ पे ब्रांडिंग करी गई है, AX3 की ब्रांडिंग करी गई है। और ग्राउंड क्लियरेंस भी आपको इस गाड़ी के अंदर काफ़ी अच्छा खासा जो है वो मिलता है। 200 mm की आपको यहाँ पे गाड़ी के अंदर ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है। और देख सकते हैं नीचे जो स्पेयर व्हील है वो भी यहाँ पे आपको दिया गया है। और यहीं पर आपको दोनों ही साइड नीचे बैक बम्पर के अंदर रिफ्लेक्टर्स का जो ऑप्शन है वो मिलता है। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ इस गाड़ी के इंटीरियर की तरफ और आपको दिखाता हूँ कि इंटीरियर में आपको क्या-क्या चीज़ें यहाँ पे गाड़ी के अंदर दी गई हैं। तो सबसे पहले आप देखिए इसका ड्राइवर साइड डोर। यहाँ पे आपको चारों ही पावर विंडोज़ के जो कंट्रोल्स हैं वो मिलते हैं, डोर लॉक, अनलॉक, ORVMs को आप इलेक्ट्रिकली यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। नीचे आपको स्पीकर मिलता है, बोतल होल्डर का स्पेस और डोर पॉकेट का स्पेस है। और ये है गाड़ी की फ्रंट की दोनों सीट्स। दोनों सीट्स में यहाँ पे आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं। और जो आपकी ड्राइवर साइड सीट है यहाँ पे आपको हाइट एडजस्ट करने का ऑप्शन जो है मैनुअली वो भी दिया गया है। ड्राइवर के राइट हैंड साइड पे यहाँ पे आपको हेडलाइट्स के कंट्रोल मिलते हैं, आइडियल स्टार्ट स्टॉप और MID के जो कंट्रोल्स हैं वो देखने को मिलते हैं। और ये इस गाड़ी की की है, दोनों आपको रिमोट की का ऑप्शन मिलता है यहाँ पे। जो गाड़ी का स्टीयरिंग है वो आपका यहाँ पे इलेक्ट्रिक स्टीयरिंग है जिसको आप टिल्ट एडजस्ट कर सकते हैं। और स्टीयरिंग में आपको लेफ्ट हैंड साइड पे यहाँ पे जो ऑडियो के कंट्रोल्स हैं, कॉल कनेक्ट डिस्कनेक्ट वो दिए गए हैं। लेदर रेट स्टीयरिंग आपको ये दोस्तों यहाँ पे गाड़ी के अंदर नहीं मिलता है। और फिनिशिंग देख सकते हैं आप यहाँ पे जो फिनिशिंग है इस इवेंट्स की वो बिल्कुल नॉर्मल आपको फिनिशिंग मिलती है। ट्विटर्स जो है गाड़ी के अंदर वो आपको यहाँ पे दो मिलते हैं। मैं आ चुका हूँ इंटीरियर में। जब आप इंटीरियर में आके बैठते हैं एक्स थ्री वेरिएंट के तो काफ़ी अच्छी जो फील है, काफ़ी फ्रेश फील है वो आपको गाड़ी के अंदर बैठती आती है। स्टीयरिंग की फिनिशिंग आप देख ही चुके हैं। और यह है इस गाड़ी के यहाँ पे instrument cluster. AX3 variant से जो डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो आपको यहाँ पे मिलना शुरू होता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं लेफ्ट हैंड साइड पर आपको स्पीडोमीटर दिया गया है, राइट हैंड साइड पे दिया गया है आरपीएम मीटर और सेंटर में आपको यहाँ पे दी गई है trip A, trip B, average fuel economy, ये सभी चीज़ें, डिस्टेंस टू एम्प्टी, टाइम वगैरह सारी चीज़ें यहाँ पे दिखाता है आपको गाड़ी के अंदर। और ये है इसका 10.25 इंच की यहाँ पे infotainment system जो कि आप देख सकते हैं। चार स्पीकर्स के साथ दो यहाँ पे ट्विटर्स मिलते हैं, Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth connectivity, वो सभी फीचर्स आपको इसके अंदर यहाँ पे दिए गए हैं। और टच का रेस्पॉन्स भी आप देख सकते हैं, काफ़ी बेहतरीन जो रेस्पॉन्स है वो यहाँ पे आपको इसके टच का देखने को मिलता है। काफ़ी सारी एप्लीकेशंस वगैरह सब कुछ आप यहाँ पे देख सकते हैं। सेटिंग्स के अंदर जब हम जाते हैं तो यहाँ पे भी आप देखिए डिस्प्ले की आप जो इसकी ब्राइटनेस है वो भी कम ज़्यादा यहाँ पे गाड़ी की कर सकते हैं। और टच का रिस्पॉन्स भी अच्छा है। एड्रेनॉक्स जो है वो भी यहाँ पे आपको AX3 variant के साथ एक साल के फ्री सब्सक्रिप्शन के साथ जो है वो दिया गया है। नीचे यहाँ पे आपको जो एसी वेंट है वो मिलते हैं गाड़ी के अंदर। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे आपको गाड़ी के अंदर नहीं मिलता है। और नीचे आप यहाँ पे देखिए फिजिकल बटन्स मिलते हैं। ये आपका होम का बटन है, जैसे आप होम प्रेस करेंगे तो infotainment system में यहाँ पे होम आ जाएगा। हैजार्ड लाइट का बटन, ये आपको डमी बटन्स यहाँ पे मिलते हैं। और नीचे यहाँ पे आपको एक जो यहाँ पे चार्जिंग सॉकेट है वो मिलता है और आपको यहाँ पे कोई भी 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट वगैरह गाड़ी के अंदर नहीं दिया गया। यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा स्टोरेज है जिसके अंदर आप अपना एटीएम कार्ड वगैरह जो है वो छुपा के रख सकते हैं। यहाँ पे सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन आपको इस गाड़ी के अंदर मिलता है, चाहे आप पेट्रोल में लें चाहे आप डीजल में लें। यहाँ पे आपको कप होल्डर का स्पेस मिलता है एक, और सेंटर में यहाँ पे आपको दिया गया है एक काफ़ी बड़े साइज़ का आर्मरेस्ट और अच्छी खासी स्टोरेज जो है वो भी इसके अंदर यहाँ पे है। मूवेबल आर्मरेस्ट ये नहीं है। और यह है इसका मैनुअल आईआरवीएम। ऊपर रूफ में आपको दी गई है एक एलईडी लाइट और को ड्राइवर साइड यहाँ पे आपको मिलता है एक बड़े साइज़ का वैनिटी मिरर और फोल्डेबल आपको दिए गए हैं ग्रैब हैंडल्स। ड्राइवर साइड अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको सिर्फ टिकट होल्डर का जो स्पेस है दोस्तों वो मिलता है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इस गाड़ी का ग्लोव बॉक्स। तो ग्लोव बॉक्स देखिए आप, काफ़ी बेहतरीन स्टोरेज के साथ जो ग्लोव बॉक्स है वो मिलता है। ऊपर की साइड भी आपको एक्स्ट्रा स्टोरेज जो है वो दी गई है और नीचे भी काफ़ी अच्छी खासी स्टोरेज है। प्लास्टिक क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, पैनल ग्लैप्स बिल्कुल ना के बराबर है। अब क्योंकि ए एक्स थ्री वेरिएंट है तो सोनी का सिस्टम तो आपको इसके अंदर नहीं मिलता है। जब आप टॉप एंड वेरिएंट पर जाएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे सोनी की ब्रांडिंग के साथ आपको स्पीकर सिस्टम जो है वो काफ़ी अच्छा मिलता है। लेकिन ए एक्स थ्री वेरिएंट होने के बावजूद भी इसमें भी आपको काफ़ी सारे features जो हैं वो इंटीरियर के अंदर दिए गए हैं। जब आप इंटीरियर में आके बैठते हैं तो आपको ऐसा बिल्कुल भी फील नहीं होगा कि इसमें भी किसी फीचर की यहाँ पे गाड़ी के अंदर कमी दे रखी है। यहीं पे मैं आपसे एक बात और कहना चाहूँगा, सेम इसी बजट के अंदर टाटा की जो यहाँ पे आपको हैरियर मिलती है एक्सएम वेरिएंट वो मिलता है, लेकिन उसमें जो features हैं वो ए एक्स थ्री के मुकाबले काफ़ी कम features हैं। और एक चीज़ ये भी है कि उसका इंटीरियर आपको कम्प्लीटली ब्लैक कलर में मिलता है। इस तरीके की जो लाइट कलर की फिनिशिंग है, बीज कलर की, वो आपको उसके अंदर नहीं मिलती है। तो ये सभी features थे फर्स्ट रो के। अब चलते हैं सेकंड रो की तरफ और दिखाता हूँ आपको कि सेकंड रो पे क्या क्या चीज़ मिलती है। गाड़ी का रियर डोर, रियर डोर में भी आपको यहाँ पे पावर विंडो का जो स्विच है वो मिलता है, नीचे की साइड स्पीकर, बोतल होल्डर का स्पेस और एक्स्ट्रा जो स्पेस है वो भी आपको यहाँ पे इसके अंदर दिया गया है। रियर की सीट पे यहाँ पे आपको दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं और सेंटर में एक हेडरेस्ट मिलता है जो कि फिक्स हेडरेस्ट यहाँ पे इस गाड़ी का है। तो अब मैं आ चुका हूँ इस गाड़ी की रियर सीट पे और मैं आपको बैठ के दिखाता हूँ। अभी जो ड्राइवर साइड सीट है ये मेरी हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट है, मेरी हाइट पाँच फुट ग्यारह इंच है। और आप यहाँ पे नी रूम देखिए, काफ़ी बेहतरीन जो नी रूम है वो यहाँ पे अवेलेबल है। अंडर थाई सपोर्ट काफ़ी कमाल की यहाँ पे मिलती है, मतलब यहाँ पे पीछे की सीट पे बैठ के मैं एक हज़ार किलोमीटर जो है वो भी कवर कर सकता हूँ, बिल्कुल कवर है मेरी थाई यहाँ पे। और रिक्लाइन एंगल भी काफ़ी अच्छा है। अब आप देखिए हेडरूम जो है यहाँ पे, हेडरूम भी काफ़ी अच्छा है गाड़ी में, काफ़ी ज़्यादा हाइट है तो उसमें भी कोई परेशानी नहीं है। और यहाँ पे दिए गए हैं फोल्डेबल ग्रैब हैंडल्स। तो रियर सीट का जो कंफर्ट है उसमें कोई भी शिकायत नहीं है गाड़ी के अंदर, काफ़ी बेहतरीन कंफर्ट है और काफ़ी अच्छी खासी जर्नी आप यहाँ पे रियर सीट पे बैठ के कर सकते हैं। रियर की सीट पे भी यहाँ पे आपको एसी वेंट मिलते हैं, एक आपको सी टाइप फास्ट चार्जिंग का जो सॉकेट है वो मिलता है, मोबाइल रखने के लिए स्पेस मिलता है, सेंटर में हम्प ना के बराबर है। और इस गाड़ी की रियर सीट पे यहाँ पे तीन एडल्ट आराम से कंफर्टेबल होकर बैठ सकते हैं। और ऊपर की साइड यहाँ पे रूफ में आपको दी गई है एक एलईडी लाइट्स। जब आप रियर सीट पे बैठते हैं तो इस तरीके की जो फिनिशिंग है वो आपको मिलती है इस गाड़ी के इंटीरियर की।
अब मैं आपको दिखाता हूँ इस गाड़ी का boot space कि ए एक्स थ्री वेरिएंट के अंदर जो आपको boot space मिलता है वो कितना बड़ा boot space मिलता है। इसका कंप्लीट जो boot space है वो दिखाता हूँ। और बूट एक्सेस करने के लिए यहाँ पे आपको एक पावर बटन दिया गया है। और बूट देखिए आप, वैसे तो महिंद्रा ने नहीं बताया है कि boot space कितना बड़ा है, लेकिन उम्मीद ये है कि 450 से ज़्यादा, 450 लीटर से ज़्यादा बड़ा boot space यहाँ पे आपको मिलता है। और यहाँ पे आपको दोनों ही साइड जो कप होल्डर का स्पेस है वो मिलता है। रियर में यहाँ पे आपको 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट गाड़ी के अंदर दिया गया है। और यहाँ पे जो टूल किट है वो आपको मिलती है और स्पेयर व्हील आपको गाड़ी के नीचे की साइड दिया गया है। तो अब आप देखिए, आप अंदाजा लगा सकते हैं यहाँ पे बूट कितना बड़ा है कि यहाँ पे आप आराम से अगर लंबी जर्नी पे जाते हैं, पहाड़ों पे घूमने जाते हैं, तो फ्रंट की सीट को फोल्ड करके आप यहाँ पे अपना एक बेड जो है वो भी बना सकते हैं। तो उन्नीस लाख पच्चीस हज़ार रुपये इस गाड़ी की ऑन रोड कीमत है गाजियाबाद उत्तर प्रदेश के अंदर। और अगर आप भी ये गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो दिए हुए नंबर पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। फिलहाल दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो एंड तक देखने के लिए थैंक यू वेरी मच.